42 is here. स्वागत और अभिनंदन आपका xzimer के इस नए video में। ऑर्गेनिक कॉस्मेटिक के मार्केट में जस्ट हर्ब ने अच्छे इंग्रेडिएंट के वजह से अपनी एक पहचान बनाई है, इसीलिए मैंने इस कंपनी के प्रोडक्ट की इंग्रेडिएंट लिस्ट एनालाइज करके आपको यह बताने की कोशिश की है कि आपको जस्ट हर्ब के कौन से प्रोडक्ट करना चाहिए पिक और कौन से किक। ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस video में आपकी जानकारी के लिए। और आइए अब बात शुरू करते हैं जस्ट हर्ब के प्रोडक्ट्स की पिक और Kick Series के video की। इसमें सबसे पहले मैंने चुना है Kimsukadi Tail को। इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट बहुत अच्छी है और आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके बाद नाम आता है Gotukola Indian ginseng beauty elixir facial serum का। इंग्रेडिएंट लिस्ट क्लीन और क्लियर है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके अलावा कंपनी Bhringraj Tail, tender touch body radiant oil और Javakusum Hair Oil भी बनाती है, आप इसे भी पिक कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट लिस्ट क्लीन और क्लियर है। इसके अलावा company extra virgin coconut oil भी बनाती है। इंग्रेडिएंट लिस्ट प्योर है, आप इसे पिक कर सकते हैं। अब आइए बात करते हैं जस्ट हर्ब की लिपस्टिक की। जस्ट हर्ब की लिपस्टिक के सारे सेट्स क्लीन इंग्रेडिएंट के हैं, इसमें कोई भी टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है silk splash radiant face wash का। कंपनी दो फेस वॉश बनाती है, दूसरे का नाम है lively clean honey exfoliate face cleansing gel. इसकी भी इंग्रेडिएंट लिस्ट अच्छी है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके बाद नाम आता है Aglaonema Chandan skin purifying face cleanser का। इंग्रेडिएंट लिस्ट क्लीन है, आप इसे पिक कर सकते हैं, कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है। अब आइए बात करते हैं जस्ट हर्ब के शैम्पूज की। कंपनी दो तरह के शैम्पू बनाती है। पहले का नाम है eight in one root nourishing amla neem shampoo, ingredient list clean है, आप इसे पिक कर सकते हैं। और दूसरा शैम्पू है dandruff control ayurvedic soya protein shampoo, इसकी भी इंग्रेडिएंट लिस्ट अच्छी है, कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है और सारे इंग्रेडिएंट अच्छे हैं, आप इसे पिक कर सकते हैं। अब आइए बात करते हैं Kumda Indian water lily silicone free conditioner के बारे में। इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं। वहीं फेयर मुलेठी खस स्किन ब्राइटनिंग जेल की इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, सारे इंग्रेडिएंट अच्छे हैं, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके बाद नाम आता है aloe vera facial massage gel का। इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं। वहीं no sun jojoba wheat germ moisturising sun protection gel और Sunnill jojoba grapeseed moisturising sun protection lotion को आपको किक करना चाहिए, क्योंकि इसमें मिले जिंक ऑक्साइड की सेफ्टी के बारे में अभी बहुत पुख्ता रिसर्चेज उपलब्ध नहीं है और जब तक इंग्रेडिएंट सेफ ना हो आपको उससे बने प्रोडक्ट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
और आइए अब बात करते हैं कंपनी के रोज वाटर मिस्ट के बारे में। इंग्रेडिएंट लिस्ट में आपको प्योर रोज वाटर मिल रहा है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके अलावा कंपनी तीन तरह के टोनर बनाती है। पहले का नाम है पोमोग्रेनेट मैंडरिन, दूसरे का नाम है sacred lotus green tea skin recovery toner और मिरा सैंडलवुड टोनर। तीनों की इंग्रेडिएंट लिस्ट में प्रिजर्वेटिव का नाम मेंशन नहीं है और बिना प्रिजर्वेटिव मिलाए कंपनी एलोवेरा जूस को सड़ने से कैसे बचाती है ये तो भगवान ही जानते हैं, इसीलिए मैंने इन प्रोडक्ट्स को किक करने की ठान ली है। अब आइए बात करते हैं जस्ट हर्ब के सैनिटाइजर की, जिसमें कंपनी ने 70% आइसोप्रोपिल अल्कोहल लिखा है। पूरी इंग्रेडिएंट लिस्ट कंपनी ने मेंशन नहीं की है, इसलिए इस प्रोडक्ट को आपको किक करना चाहिए। इसके बाद मैंने एनालाइज किया apricot sparkle skin radiance scrub को। इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, सभी इंग्रेडिएंट पूरे हैं और पूरी इंग्रेडिएंट लिस्ट कंपनी ने मेंशन करके रखी है, आप इसे पिक कर सकते हैं। अगला नाम है petal soft anti tan rose face pack का। इंग्रेडिएंट लिस्ट अच्छी है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके बाद नाम आता है इंस्टाग्लो आलमंड कॉम्प्लेक्शन पैक का और तीसरा और अंतिम फेस पैक है Sunface skin tightening sandal glow pack. दोनों की इंग्रेडिएंट लिस्ट में जिंक ऑक्साइड मिल जाएगा और अगर आप मेरी सलाह माने तो आपको जिंक ऑक्साइड से बने प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, आप इसे किक कर सकते हैं। और अब बात करते हैं डीप क्लेंजिंग लोशन की। इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके अलावा कंपनी दो तरह के बॉडी बटर भी बनाती है। एक का नाम है Kerala coconut wheat germ body butter और दूसरे का नाम है miss moringa rejuvenating body butter. दोनों की इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है कंपनी के डे केयर लोशन का। इंग्रेडिएंट लिस्ट सेफ है, आप इसे पिक कर सकते हैं। वहीं body lustre sandal turmeric ubtan pack भी सेफ इंग्रेडिएंट से बना है, इसे आप पिक कर सकते हैं। Herb enrich lip and cheek tint की इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं। और हर्ब इनरिच स्किन टिंट में जिंक ऑक्साइड कंपनी ने मिला रखा है, इसलिए आपको इसे किक करना चाहिए। इसके बाद नाम आता है सप्ता जल आयुर्वेदिक मिसलर वाटर का। इंग्रेडिएंट लिस्ट पूरी है और इसमें कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, इसलिए आप इसे पिक कर सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं कंपनी के बॉडी वॉश के बारे में। कंपनी तीन तरह के बॉडी वॉश बनाती है। एक का नाम है शतापरी वाइल्ड इंडियन रोज, उसके बाद दूसरे का नाम है Kumuda secret lotus rejuvenating body wash, Malabar lemon grass body wash तीसरे ब्रांड का नाम है। तीनों की इंग्रेडिएंट लिस्ट अच्छी है। सर्फेक्टेंट से बने इन प्रोडक्ट्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है और आप तीनों बॉडी वॉश खरीद सकते हैं। इसके बाद कंपनी बनाती है तीन बाथिंग बार। एक का नाम है Kerala coconut handmade bathing bar, दूसरा है वाइल्ड रोज बाथिंग बार और तीसरा है कॉफी हैंडमेड बाथिंग बार। इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट आपको क्लीन मिलेगी। सपोनिफाई कोकोनट ऑयल से बने इन हैंडमेड सोप ब्रांड्स में कोई भी टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, इसलिए आप इन सभी ब्रांड्स को पिक कर सकते हैं।
और आइए अब बात करते हैं XZimer वर्डिक्ट की। वर्डिक्ट का मतलब कि मैं क्या सोचता हूं जस्ट हर्ब के प्रोडक्ट के बारे में। तो जस्ट हर्ब की लिपस्टिक बेहतरीन है, आप इसे खरीद सकते हैं, सारे शेड्स अच्छे हैं। फेस वॉश और body wash below average ingredient से बने हैं। आज बाजार में सपोनिफाई फेस वॉश और बॉडी वॉश इससे आधे से भी कम दामों में मिल जाएंगे, तो आप चाहें उन्हें चुन सकते हैं। जस्ट हर्ब की इंग्रेडिएंट लिस्ट अच्छी है, इसका ये मतलब नहीं है कि ये इंग्रेडिएंट लिस्ट बाजार में मिलने वाले अन्य प्रोडक्ट्स की तुलना में बहुत ही सर्वोत्तम इंग्रेडिएंट से बनी है, तो आप इन प्रोडक्ट्स को अवॉइड भी कर सकते हैं। कंपनी के सारे प्रोडक्ट एनालाइज करने के बाद मुझे लगता है कि कंपनी के प्रोडक्ट्स अपने कंपटीटर्स की तुलना में 30 से 50 परसेंट तक महंगे हैं। वहीं टॉक्सिक इंग्रेडिएंट से बने प्रोडक्ट जो बाजार में भरे पड़े हैं, उस लिहाज से इस कंपनी के प्रोडक्ट तो बहुत ही अच्छे हैं। आगे आपको डिसाइड करना है कि आपको कंपनी के प्रोडक्ट्स खरीदने चाहिए या नहीं चाहिए। इंग्रेडिएंट लिस्ट में अगर कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट है, वो मैंने आपको इस वीडियो के द्वारा बताने की कोशिश की है। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। और इससे जुड़े अगर आपके कोई प्रश्न या अनुभव हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप में से अगर किसी ने इस कंपनी के शैम्पू और फेस वॉश ब्रांड का उपयोग किया है तो आप अपने अनुभव जरूर शेयर कीजिएगा, जिससे मुझे भविष्य में इन ब्रांड्स को अपने वीडियोस का हिस्सा बनाने में मदद मिले। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार।